नमस्कार दोस्तों, NTV motivation YouTube channel में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। प्रस्तुत है chanakya niti के आधुनिक रूपांतरण की एक और वीडियो। chanakya niti को पूरी तरह और अच्छे से समझने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। दोस्तों, हिंदू धर्म शास्त्रों में स्नान को लेकर कुछ विशेष नियम बताए गए हैं जिनका पालन हम सभी को करना चाहिए। आज के इस वीडियो में हम आपको भगवान कृष्ण के अनुसार बताएंगे कि स्नान के वक्त हमें किन-किन नियमों का पालन करना चाहिए। दोस्तों, खासकर औरतों को ऐसे कभी भी नहाना नहीं चाहिए, भयंकर पाप लगता है और नरक में जाना पड़ता है। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको इसके बारे में जरा विस्तार से बताएंगे। दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार भगवान कृष्ण ने स्त्रियों को बताया कि पूर्ण रूप से नग्न होकर स्नान नहीं करना चाहिए। दरअसल स्नान को लेकर पद्म पुराण में यह नियम बताया गया है कि हमें किसी भी परिस्थिति में पूर्ण रूप से नग्न होकर स्नान कभी नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से मनुष्य पाप का भागीदार बनता है। दोस्तों, आजकल के इस दौर में कई ऐसे लोग हैं जो एकदम सफाचट और नग्न होकर स्नान करते हैं, जो कि उनके नरक के दरवाजे खोलता है। दोस्तों, इसीलिए कम से कम एक वस्त्र पहनकर जरूर स्नान करना चाहिए ताकि नरक भोगना ना पड़े। दोस्तों, वहीं आपके पूर्वज भी आपको नग्न देखते हैं, जानिए कैसे। गरुड़ पुराण में बताया गया है कि जब आप स्नान कर रहे होते हैं तो राक्षस के रूप में आपके पितृ आपके आसपास मौजूद होते हैं। वो आपके वस्त्रों से गिरने वाले जल को ग्रहण करते हैं जिनसे उनकी तृप्ति होती है। निर्वस्त्र स्नान करने से पितृ नाराज होते हैं, जिनसे व्यक्ति का तेज बल, धन और सुख नष्ट हो जाता है और पितृ दोष भी लगता है। और जब ये नाराज हो जाएं तो संतान भी राक्षस पैदा होती है और घर के कमाने वाले व्यक्ति पर सबसे बुरे प्रभाव पड़ते हैं। इसीलिए कम से कम एक वस्त्र पहनकर आप जरूर नहाएं। दोस्तों, बुरा समय आने से पहले औरत तीन गंदे काम जरूर करती है। कड़वा है लेकिन सच है। शादीशुदा औरतों के पति इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें, आपकी आंखें फटी रह जाएंगी। दोस्तों, कहा जाता है शादी के बाद पति की किस्मत पत्नी के ऊपर काफी हद तक निर्भर करती है। शादी के बाद कुछ लोगों की किस्मत पूरी तरह से बदल जाती है और वहीं कुछ लोगों की किस्मत शादी के बाद बर्बाद होना शुरू हो जाती है। बर्बादी का कारण पत्नी की कुछ गलतियां भी हो सकती हैं।
दोस्तों, भविष्य पुराण में कुछ नियमों का जिक्र किया गया है, जिसमें पत्नी की कुछ गलतियों के बारे में बताया गया है। ऐसे में पत्नी गरीबी और बर्बादी आने से पहले ये तीन गंदे काम जरूर करती है, जिससे ये पता चल जाता है कि अब पति की बर्बादी शुरू होने वाली है। घर में गरीबी आना शुरू हो जाती है। पत्नी की ये गंदी हरकत उसे बांझ भी बना देती है। ईश्वर करे ये तीन गलतियां कोई भी औरत ना करे। कौन सी हैं वो तीन गलतियां, आइए दोस्तों जान लेते हैं इस वीडियो के माध्यम से। नंबर एक, दोस्तों शादी होने के बाद एक स्त्री को अपनी मान मर्यादा में रहना पड़ता है, लेकिन जब शादी होने के ठीक बाद कोई स्त्री पराए मर्द से बातचीत करने लगे तब घर का विनाश होना निश्चित है। जब कोई महिला पराए मर्द से आंखों से आंखें मिलाकर बात करने लगे तब घर का विनाश उसी क्षण होने लगता है। ऐसे में वो स्त्री पराए मर्द से संबंध भी बनाने लगती है और वहीं पड़ोसियों से तालमेल ज़्यादा रखने लगे, पति की हैसियत से ज़्यादा उसकी इच्छाएं बढ़ जाएं, तब उसी समय से पति की बर्बादी और घर में गरीबी आना शुरू हो जाती है। नंबर दो, दोस्तों शास्त्रों में स्त्री को धन की देवी माता लक्ष्मी का स्वरूप माना जाता है। ऐसे में जब कोई महिला घर का मंदिर गंदा रखने लगे, पूजा पाठ में उसकी रुचि कम हो जाए, वो स्त्री बेवजह लंबे समय तक और देर से सोती रहे, घर को गंदा रखे, सुबह देर से उठे और रात में देर से सोने लगे, ऐसे में वो स्त्री गंदे वस्त्र पहनने लगे, नहाने में उसकी रुचि कम हो जाए, तब उसी क्षण माता लक्ष्मी ऐसे घर को छोड़कर चली जाती हैं। ऐसे घर को महालक्ष्मी त्याग देती हैं और गरीबी तथा बर्बादी जैसे लक्षण उस घर में आने लगते हैं, जो कि एक बर्बादी का संकेत होता है। नंबर तीन, दोस्तों जब कोई महिला बृहस्पतिवार को मांस खाने लगे, धूम्रपान और मदिरा पीने लगे, अचानक से बेवजह बृहस्पतिवार को बाल धोने लगे, बृहस्पतिवार को कपड़े धोने लगे, तब घर में बृहस्पति कमजोर होने लगता है और पति की बर्बादी भी शुरू हो जाती है। बहरहाल दोस्तों, आज के इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं और आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो से आपने क्या सीखा नीचे comment में ज़रूर बताएं। दोस्तों मिलते हैं एक इसी प्रकार के अगले वीडियो में, तब तक के लिए स्टे मोटिवेट, स्टे फियरलेस।